25 सप्ताह, पांच किताब और आठ घंटे। अगर आप नेक्स्ट 25 वीक ये पांच किताब जो मैं अभी सजेस्ट करूंगा और आठ घंटे रोज देने के लिए तैयार हो तो ये वीडियो आपके लिए है। आप लोग काफी दिनों से वेट कर रहे थे SSC CGL 2025 के लिए जो हमारा Weekly Target था वो फाइनली हम स्टार्ट कर रहे हैं इस वीक से। इस Weekly Target में हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, कैसे-कैसे करने वाले हैं, इन सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो जो लोग पहली बार मुझे देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं, अभिनव नाम है मेरा और ये मेरा जो चैनल है ये बेसिकली MATHS पे फोकस्ड है। हम लोग MATHS पे काम करते हैं और पर्सनली मैं अपनी बात करूं तो मैंने SSC CGL के सारे एग्जाम्स निकाले हैं और कई बार निकाले हैं, CHSL के भी एग्जाम सारे निकाले हैं, बट मैंने एक बार भी सीट वेस्ट नहीं किया है। काइंड ऑफ मैं एज अ हॉबीज नहीं देता था एग्जाम। ओके, मैंने एक के बाद एक के बाद एक मेरी जॉब बढ़ती गई, तो ऑब्वियस सी बात है आप एग्जाम देते रहोगे। तो आज बेसिकली मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें पढ़कर, कैसे-कैसे पढ़कर आप सिलेक्शन ले सकते हो और अगले 25 वीक में हम लोग क्या-क्या करेंगे। तो स्टार्टिंग में मैं आपको बताऊंगा कि स्टार्ट करने से पहले, तैयारी करने से पहले हमें किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, देन हम 25 Weekly Target में क्या-क्या करने वाले हैं और किताबें कौन सी है जो आपको लेनी है, जिनसे आपको पढ़ना है, और एट द एंड हम लोग अपने बैच के बारे में बात करेंगे, तो वो लेकिन बिल्कुल एंड में बात करेंगे, जो हमारा बेसिकली आप काइंड ऑफ कह सकते हो कि प्रमोशन है, बट वो बिल्कुल एंड में है। फिलहाल स्टार्टिंग में ये सब आपके लिए है। और ये जो Weekly Target होने वाला है ये बिल्कुल फ्री होने वाला है आप लोगों के लिए। इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है कहीं पे भी। जस्ट हमारा एक Telegram Channel है MATHS BY ABHINAV Rajput, वो कनेक्ट हो जाना। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। पोस्ट के नीचे भी आपको लिंक मिल जाएगा, पोस्ट जो हमारा कमेंट सेक्शन है, पिंड कमेंट, वहां से जाके आप कनेक्ट हो जाना। हमारा जो Telegram Channel है, चैनल का नाम है MATHS BY ABHINAV Rajput, ध्यान रखना। जो चैनल का नाम है यूट्यूब, वही नाम है यू टेलीग्राम पर भी, MATHS BY ABHINAV Rajput, ये सर्च करोगे तो आ जाएगा। ओके, अगर मान लो लिंक काम नहीं करता है, तो कई बार लिंक काम नहीं करता है, तो उस केस में आप सिंपल सर्च करना बिना स्पेस का आ जाएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कुछ चीजें जो आपको ना जाननी चाहिए, थिंग्स टू रिमेंबर, अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो ये सारी चीजें ना आपको काम आएगी, ठीक है। ये सब बहुत काम की चीजें हैं और इन चीजों का ध्यान रखना अगर आप सच में एग्जाम निकालना चाहते हो तो। ओके, पहला चीज ध्यान रखना, consistency is the key and there is no way to shortcut of it. Okay, consistency की है और कोई इसका शॉर्टकट नहीं है। मतलब आपने दो घंटे पढ़ लिया, एक दिन बारह घंटे पढ़ लिया, एक दिन एक घंटा पढ़ा, एक दिन रेस्ट किया, छोड़ दो, ये वीडियो आपके लिए नहीं है, आप अभी छोड़ के जा सकते हो। अगर आपको लग रहा है आप कंसिस्टेंट नहीं हो तो भैया छोड़ दो। और अगर आपको लग रहा है कि मेडिटेशन से कंसिस्टेंसी आती है, blah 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 blah, consistency आती है अंदर की आग से कि आप भैया जॉब के लिए कितना ज्यादा फोकस्ड हो, कितना ज्यादा आपको जॉब की रिक्वायरमेंट है, उनसे कंसिस्टेंसी आएगी। ये फालतू की मोटिवेशन वगैरह से बिल्कुल नहीं आएगी और कोई शॉर्टकट नहीं है। मैं बोलूं कि सुबह छह बजे उठना स्टार्ट कर दो, रात को जल्दी सोना स्टार्ट कर दो, तुम्हारा हैबिट जो होगा वही तुम करने वाले हो। ओके, सबसे सुबह नहीं उठा जाता, सबसे देर रात तक नहीं जगा जाता। मैं बारह बजे नहीं पढ़ सकता, आज तक नहीं पढ़ा हूं मैं बारह एक बजे, शायद कभी कभी पढ़ा हूं। मुझसे मॉर्निंग में छह बजे उठा, छह बजे उठ के पढ़ा जाता, बट क्या आप भी करोगे ऐसा? जरूरी नहीं है। मुझे रोज जिम जाना होता है, डेढ़ घंटे अपने पाँव के लिए एक्सरसाइज करना पड़ता है। क्या आप कर सकते हो? वो नहीं कर सकते हो। तो हम सबका अलग अलग फाइट है। बहुत बच्चे बोलेंगे कि सर आपने कैसे निकाला। देखो मेरा चीज अलग है, आपका अलग है, आपका एक अपना पेस है। जब आप स्टार्ट करते हो बहुत बच्चों को लगता है कि हम ऑलरेडी लेट हैं। आप लेट नहीं हो। एक चीज ध्यान रखना, हमारे पूर्वज बोलकर गए थे, जिस दिन जागो तभी सवेरा, और वो ऐसे बोलकर नहीं गए थे, वो खुद सोचकर बोलकर गए होंगे। तो अगर आप अभी भी स्टार्ट करते हो तो इजीली आपके पास सफिशिएंट टाइम है ना कुछ तो आपके पास आठ महीने हैं, एट मंथ्स के अप्रॉक्स है। अप्रैल मई जून से पहले एग्जाम नहीं होने वाला है, तो अगर आप जून में भी एग्जाम होता है तो भी आपके पास आठ से नौ महीने हैं, ठीक है। तो आठ से नौ महीने सफिशिएंट होता है किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए। तो ध्यान रखना, consistency is the key. Okay, stick to one. Stick to one का मतलब क्या है? अभी जब बच्चा स्टार्ट करता है ना तो सब कुछ देखना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, सब कुछ, इसको फॉलो करूंगा, इसको फॉलो करूंगा, ठीक है। मेरे एक आनंद सर हुआ करते थे, डबल ए, जब मैं ऑडिटर था तो वो डबल ए थे, वो एक बात कहते थे, जो सबका है वो किसी का नहीं, ठीक है। आप इसको ऐसे देखो, जो सबको फॉलो करेगा वो किसी को फॉलो नहीं कर रहा, ठीक है, वो किसी को फॉलो नहीं कर रहा है। आप किसी भी एक को फॉलो करो। अगर आप ऑलरेडी किसी का Weekly Target फॉलो कर रहे हो, पेड या फ्री, वहां जाके उसको फॉलो करते रहो। ट्रस्ट मी, जो भी बताएगा, जो भी बताएगा वो अच्छा बताएगा, अपनी तरफ से बेस्ट बताएगा, अनलेस एंड अनटिल की उसने एग्जाम निकाला हो। ऐसे नहीं किसी से भी सीख लेना, ठीक है। मतलब कहते हैं ना कि राह में चलते हुए सबसे रास्ते नहीं पूछे जाते, कुछ लोग आपको गलत रास्ते भी बता सकते हैं। तो बेसिकली जिन्होंने भी एग्जाम निकाला आप उन्हें फॉलो कर सकते हो, कौन अच्छा कौन बुरा हम नहीं बताएंगे आपको, ठीक है। स्टिक टू वन। मैं इसमें ना आपको जो ब-, एक बच्चों को ना बड़ा दिक्कत होता है कि कैसे स्टार्ट करे, बिगिनर कैसे स्टार्ट करे। तो पहले जो दो वीक है ना वो फाउंडेशन वीक है। आप यहां पच्चीस वीक देख रहे हो ना, ये एक्चुअली में टू प्लस ट्वेंटी फाइव है, यानी सत्ताईस वीक का टारगेट मिलेगा। पच्चीस वीक तो सुनने में अच्छा लगता है, इसलिए पहला जो दो वीक है ना वो फाउंडेशन है, उसमें हम कुछ नहीं पढ़ेंगे, हर सब्जेक्ट को थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे ताकि एक तरह से ना आपका बेसिक पता चल सके कि SSC पूछती क्या है, क्या है SSC. Okay, now you are going to fail. अब देखो you are going to fail का मतलब क्या है, आप फेल होने वाले हो। जब आप तैयारी स्टार्ट करते हो ना, आप जो आप मॉक में सोचोगे कि मेरे एक सौ बीस आएंगे पहले मॉक में, एक सौ चालीस आएंगे, नहीं हो पाएगा, आप बार बार फेल होगे, ठीक है। हो सकता है रोज आप आठ घंटे ना दे पाओ, बीच में आपकी तबीयत खराब हो जाए, आपके चाचा के लड़के की शादी हो जाए, ठीक है, किसी और को कुछ हो जाए, तो आप डेली रूटीन में तो फेल होने वाले हो फॉर श्योर। तो इसके लिए प्रिपेयर हो जाना। अब बच्चे क्या करते हैं ना, जैसे ही वो फेल होते हैं एक या दो दिन, अब तो हम गए डिप्रेशन में, फालतू है ये सब चीजें, ठीक है। तो इस चीज के लिए अपने आप को तैयार रखना, ओके, ध्यान रखना। मोटिवेशन एक कर्ज की तरह होता है। अगर आपको लग रहा है कि मेरी लाइफ को देख के आपको मोटिवेशन मिलेगा तो भूल जाओ, आपको मुझे देखकर मोटिवेशन बिल्कुल नहीं मिल सकता, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं मिल सकता, क्योंकि मेरा एक अपना पेस है, तुम्हारा एक अपना पेस है, ठीक है। मैं जिस रास्ते को होकर यहां तक आया हूं, अगर मेरी जगह कोई और होता तो हो सकता है कि वो अरबपति होता, हो सकता है आज भी वो वहीं पे कहीं बाजार में मोमबत्ती बेच रहा होता, ठीक है। तो मेरी जो लाइफ है वो तुम्हारी नहीं है, आपका अपना एक पेस है, आपको उससे चलना है। मोटिवेशन वगैरह के चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। Books are the best source, हमेशा ध्यान रखना, यूट्यूब से भी बेस्ट होता है बुक्स, तो बुक्स पे ज्यादा डिपेंड रहना। और मैं बोलूंगा हार्ड कॉपी रखा करो, पीडीएफ से अच्छा होता है हार्ड कॉपी, ओके। हर सब्जेक्ट की एक ही किताब खरीदना, मल्टीपल बुक्स मत बाय करना। Do what you are going to do in your examination hall. देखो कई बार क्या करते हैं ना हम लोग MATHS वगैरह में शॉर्टकट ट्राई करते रहते हैं और एग्जाम हॉल में जब जाते हैं ना तो हम बेसिक करते हैं, तो वो नहीं करना है आपको, वही चीज करना है जो आपको एग्जाम हॉल में करे। अगर आप बेसिक से करते हो तो बेसिक्स पे रहना, ट्रिक्स एग्जाम में काम नहीं आता, ध्यान रखना, एग्जाम हॉल में ट्रिक्स काम नहीं आता। देन है हमारा मॉक इज द की. जैसे ही आपको एक महीने दो महीने हो जाए मॉक पे चले जाना, मॉक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और रिमेंबर वाई, वाई क्यों, क्यों स्टार्ट किया है, क्यों जॉब चाहिए, ठीक है, क्यों पढ़ रहे हो, अगर जॉब नहीं हुआ तो क्या, इन सब चीजों को हमेशा याद रखना। इससे क्या होगा ना, वो इनर मोटिवेशन होता है। तो डिसिप्लिन बनो, रोज आठ घंटे का एक टाइम टेबल बनाओ अपनी मर्जी से, सुबह पढ़ना है, शाम में पढ़ना है, ठीक है। अगर आप मुझसे हेल्प चाहते हो, मैं बस इतना बोल पाऊंगा, दो घंटे का एक स्लैब रखा करो, ठीक है। उसी उस उस दो घंटे में भी आपको बीच में दस दस मिनट का गैप रखना है। एट आवर्स मतलब एट आवर्स की स्लीपिंग, अगर सॉरी शेड्यूल सिटिंग, अगर आप दस से ग्यारह घंटे का शेड्यूल बनाओगे तब जाके आप आठ घंटे पढ़ पाओगे, ध्यान रखना। अब देखते हैं Weekly Target में हम लोग क्या करने वाले हैं। एक तो देखो ये 25 वीक का टारगेट रहेगा, 25 प्लस टू रहेगा। पहले जो दो वीक है ना, देखो फर्स्ट टू वीक जो है ना वो आपका एक तरह से एनालिसिस में जाएगा, मतलब फाउंडेशन में जाएगा कि क्या है SSC, कैसे क्वेश्चंस पूछते हैं, सब्जेक्ट्स क्या है। तो मैं क्या करूंगा, आपको फिजिक्स के कुछ क्लासेस दूंगा, केमिस्ट्री की कुछ क्लासेस दूंगा, बायो, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इन सब के थोड़े थोड़े सब्जेक्ट्स पढ़ाऊंगा मैं आपको, ताकि एक तरह से आपको ना आइडिया मिल पाए कि क्या करना है। पहले दो वीक में हम लोगों को ना नोट्स बनाना है, ना बुक पढ़ना है, ठीक है, ना बुक पढ़ना है, कुछ नहीं करना, बस इसी पे रहना है। तो दो वीक आपको वहीं से मिल जाएगा, ठीक है। देन इसमें हम लोग सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, इवन हम लोग करंट अफेयर्स भी करने वाले हैं, ठीक है। हम आपको बेस्ट फ्री सोर्सेस बताएंगे यूट्यूब का, ठीक है, जहां से मुझे लगता है पर्सनली कि ये इन्होंने अच्छे से करवा रखा, वो आपको प्रोवाइड करेंगे, करवाया जाएगा। ये हर संडे को मिलेगा, संडे रात 12 बजे, ध्यान रखना। कई बार हो सकता है कि संडे को मैं ना दे पाऊं, मंडे को दूंगा, उस केस में मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। आप मान के चलो हर हर संडे को मिल जाएगा। पहले चार से पांच वीक आपको रेगुलर वीडियोस मिलेंगी इस पे, लेकिन उसके बाद केवल और केवल पीडीएफ्स मिलेगा, वहां पे आपको लिंक मिलता है, वहां से आप कनेक्ट होकर मतलब वहां से आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, ठीक है। Links will be provided in the form of PDF and text. इस बार हम लोग टेक्स्ट में भी प्रोवाइड करेंगे, टेक्स्ट एज इन जिसको क्लिक करते ही आप पहुंच जाओगे, लेकिन ये सब आपको Telegram Channel पे मिलेगा, MATHS BY ABHINAV Rajput, ठीक है। Then detail subject wise strategy, maths को कैसे फॉलो करना है, रीजनिंग को कैसे करना है, इंग्लिश को कैसे करना है, जीके को कैसे करना है, अगले दो वीक में मैं पूरी कोशिश करूंगा बिफोर छठ या दिवाली, बिफोर दिवाली मैं आ, मतलब छठ से पहले आठ से नौ नवंबर तक आपको डिटेल स्ट्रेटेजी में चारों सब्जेक्ट्स का अलग अलग बना दूं ताकि आप उसको फॉलो कर लो, और Weekly Target में भी उसी को फॉलो करना है, ध्यान रखना जो मैं उसमें बताऊंगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ बुक्स की, ठीक है। सबसे पहले देखो बुक्स कौन सी बाय करनी है। MATHS के लिए देखो, MATHS के लिए ना हमारे पास दो टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं, एक होते हैं पेड और एक होते हैं non paid. Paid as in जिन्होंने हमारे बैच में सब्सक्राइब कर रखा है, तो आपको कोई किताब की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा कंटेंट सफिशिएंट है। अगर आप फ्री में पढ़ना चाहते हो, यानी Weekly Target जैसे हम करवाएंगे उसमें, तो आपको किरण पब्लिकेशन की बुक खरीदनी है, ध्यान रखना किरण पब्लिकेशन की बुक परचेज करनी है। बाकी बहुत बच्चे ना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और वीओडी बैच चाहते हैं, Recorded बैच, तो हमने 2.0 बैच वैसे बंद कर दिया था, लेकिन हम दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं उन बच्चों के लिए जो फीस बहुत ज्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। आप चाहो तो ये बुक इनरोल, ये जो हमारा कोर्स है ये ऑलरेडी Recorded है, इसमें कंप्लीट सिलेबस प्रोवाइड किया जा चुका है, ठीक है। इसमें होमवर्क और जो क्लास वर्क है उस तरीके से क्लासेस चलती है, आप जाके देख सकते हो Prime Time 2.0 और इसमें इनरोल कर सकते हो। मेनली आपको ना सिक्स मंथ्स के लिए टू नाइन नाइन, वन ईयर के लिए थ्री डबल नाइन और दो साल के लिए फोर डबल नाइन नाइन पे करना है, इतना ही पे करना है आपको। और अगर आप ये कोर्स में एनरोल करते हो तो ये बुक मत परचेज करना, इसके जो क्वेश्चंस है सफिशिएंट है। इसमें आगे चल के 2024 का जो पेपर हुआ है इसका सॉल्यूशन भी ऐड होगा इस कोर्स में, ध्यान रखना इस कोर्स में भी ऐड होगा, जो दूसरा वाला कोर्स है उसमें भी ऐड होगा सब्जेक्ट वाइज, सॉरी मतलब हाँ चैप्टर वाइज, ठीक है। तो इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप बाय कर सकते हो, कोई डिस्काउंट नहीं है इसमें। अगर बहुत बच्चे जो Prime Time 2.0 स्टूडेंट है, ठीक है, हो सकता है आप लोगों का ना सब्सक्रिप्शन खत्म होने वाला हो, मैं तो बोलूंगा 3.0 में आ जाओ, 3.0 क्योंकि हमारा बेस्ट बैच है, अभी हम बात करेंगे आगे चल के, 3.0 में आ सकते हो। देखो ये फ्री वाले बच्चों के लिए इसलिए, तो अगर आप 2.0 ही लेना चाहते हो ना तो इसमें भी Prime Time, ध्यान रखना Prime Time कोड लगाना, सिर्फ Prime Time 2.0 के स्टूडेंट के लिए 50% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये बैच मैं फ्री करना चाह रहा था यूट्यूब पर, बट आ, क्या है ना कि ऐप से वीडियो एक्सपोर्ट नहीं हो सकता, वहां से डाउनलोड नहीं हो रहा है, प्लस जिस ऐप पर ये है उन ऐप का भी अपना इन मतलब इन सारे क्लासेस पे उनका भी राइट्स है, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, इसीलिए मैंने फीस बहुत कम कर दिया है। आप सोचो कि हर स्टूडेंट पे टू हंड्रेड रुपीज तो एनुअली हमें एक सब एक बच्चे पे पे ही करना होता है, तो हमारे पास इसमें कुछ नहीं आएगा, it's totally free for you all. आप मस्त पढ़ो इसमें। रीजनिंग के लिए आइदर किरण पब्लिकेशन ले लो या पिनेकल ले लो, इन सब बुक का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो I would recommend कि किरण पब्लिकेशन लेना, अगर आपने कहीं और से क्लासेस ले रखी है तो आप पिनेकल पे जा सकते हो। कोई भी बच्चा जो सेल्फ स्टडी कर रहा है बिना क्लासेस के, किरण पब्लिकेशन हर सब्जेक्ट के लिए बेस्ट है।
कैसे पढ़ना है इसके बारे में हम डिटेल में भी बात करेंगे थोड़े दिनों में। अगले दो वीक में आपको इस पे चार वीडियोस और मिलेंगी, इन्हीं बुक्स के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। अब देखो इंग्लिश का दो, इंग्लिश को हम लोग ने दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। ग्रामर, ग्रामर के लिए आपको वॉल्यूम वन लेनी है नीतू सिंह की, ओके, नीतू सिंह मैम है, इनकी बुक लेनी है। और वोकैब के लिए प्रीवियस ईयर पेपर के लिए किरण पब्लिकेशन की बुक लेनी है। अगेन बाय लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से बाय कर देना है। कैसे कैसे पढ़ना है हम लोग डिटेल स्ट्रेटेजी में बात करेंगे, बहुत डिटेल में बताऊंगा। जीके के लिए for understanding you need to buy Lucent और एनी बुक जो आपके पास है, नियॉन की ले सकते हो, किरण पब्लिकेशन की ले सकते हो, क्राउन की ले सकते हो, केबीसी नैनो ले सकते हो, बहुत सारी किताब है, कोई भी ले लेना। और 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 प्रीवियस ईयर के लिए अगेन आप किरण पब्लिकेशन ले सकते हो, या अगर पिनेकल की आती है, ब्लैक बुक की आती है, आप कोई सा भी ले सकते हो। बट ध्यान रखना इंग्लिश और MATHS के लिए ये दो बुक मैंडेटरी है। इंग्लिश और MATHS की किरण पब्लिकेशन के लेना ये बेस्ट है, मार्केट में बेस्ट बुक है ये, ध्यान रखना, इससे अच्छी बुक नहीं लगती मुझे। हाँ, जीके में प्रीवियस ईयर ही है, बहुत ज्यादा रोल नहीं करता। प्रीवियस ईयर मतलब रटना है तो कोई भी बुक ले सकते हो आप, और सेम एज रीजनिंग, लेकिन ये दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ओके, तो Weekly Target हम लोग स्टार्ट करेंगे। कल आपको इसकी पहली वीडियो मिल जाएगी। ओके, कल आई मीन संडे को आपको मॉर्निंग में फर्स्ट वीडियो मिल जाएगी। संडे को मैं मॉर्निंग में अपलोड कर दूंगा, क्योंकि संडे को इवनिंग में हमारा जो अलजेब्रा चैप्टर है वो अपलोड होगा, तो मॉर्निंग में आपको मिल जाएगा। बाकी अगले संडे से आइदर मॉर्निंग या इवनिंग तक मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको प्रोवाइड कर दूं। अब हम एक बार अपने बैच के बारे में बात करते हैं। Prime Time 2.0 मैंने आपको बता दिया, इसमें बेसिकली ध्यान रखना कंप्लीट MATHS है फ्री में, और इससे बेस्ट इसमें मैंने वो अप्रोच बताया है जो आप एग्जाम हॉल में ट्राई करके कोई भी एग्जाम निकाल सकते हो। अब हम बात करते हैं Prime Time 3.0 बैच, जो मेन बैच है। ट्रस्ट मी, इससे अच्छा बैच आपको कहीं नहीं मिल सकता। इस बैच में हमने क्या कर रखा है, हर चैप्टर को ना पांच लेवल में डिवाइड किया है। जिसको कुछ भी नहीं आता ना MATHS में, कुछ भी नहीं आता, वो इसे पढ़ के ना मास्टरी तक जा सकता है। देखो क्यों, वीक वन है बेसिक्स, बहुत बेसिक्स है, बच्चों वाले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे। जो लेवल वन है उसमें हम बच्चों वाले क्वेश्चंस करेंगे। लेवल टू में हम लोग टाइप वाइज क्वेश्चंस करते हैं। डेमो के लिए ना मैंने नीचे आपको देखोगे दो वीडियो डाली हुई है, एक परसेंटेज का, परसेंटेज आपको पूरा मिल जाएगा, ये परसेंटेज की वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, और कैलकुलेशन सीरीज, ये डेमो है इस बैच का, एक बार उसे देखो, अगर आपको बैच अच्छा लगता है तो आप जरूर एनरोल हो। इसके बाद देखो थ्री में हम लोग क्या करते हैं, जो रेलवे के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं ना, वो वीक फोर में हम लोग सीजीएल मेंस के क्वेश्चंस करते हैं।
और लेवल फाइव, सॉरी मैं बार बार वीक बोल रहा हूं, Weekly Target चल रहा है। लेवल फाइव में हम लोग क्या करते हैं, बैंकिंग के क्वेश्चंस करते हैं। बहुत बच्चे बोलते हैं कि सर मैं SSC की तैयारी कर रहा हूं तो क्या बैंकिंग के क्वेश्चंस करना जरूरी है? मैं बोलता हूं हां भाई करना जरूरी है। हमेशा प्रिपेयर फॉर वर्स्ट, पेपर कैसा भी आ सकता है, आपको सब चीज की तैयारी करनी है। बैंक के क्वेश्चन से जो आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे ना वो अलग लेवल के होंगे। अर्थमेटिक में ही तो है बैंकिंग, एडवांस में थोड़ी ना है, ठीक है। देन रेलवे, रेलवे के क्वेश्चंस बैंक सीजीएल मेन से थोड़े से इजी होते हैं, तो इसलिए हमने ना लाइन वाइज लगा रखा है। जब ये पांच कर लेते हो ना लेवल, आपकी MATHS अलग लेवल पे पहुंच जाएगी, अलग लेवल पे पहुंच जाएगी। इसके अलावा देखो आपको क्लास वर्क और होमवर्क मिलता है हर सब्जेक्ट में। हर जैसे लेवल वन है तो लेवल वन की दो क्लासेस होंगी या चार क्लासेस होंगी, तो दो क्लासेस में पहली क्लासेस क्लास वर्क, फिर होमवर्क, फिर क्लास वर्क, फिर होमवर्क, इस तरीके से चलता है। ई बुक मिलेगा आपको हर चैप्टर का। देन हमारा अगर आप 3.0 करते हो, 2.0 वालों के लिए नहीं, 3.0 वालों के लिए एक हमारा अपना एक बैच ग्रुप है, ठीक है, आप उस ग्रुप में ऐड हो जाओगे। ध्यान रखना 2.0 के लिए नहीं है, 3.0 के लिए है। आगे देखो Weekly Target इसमें भी मिलता है सेम। अब अब अगर स्टार्ट करोगे तो ऑब्वियसली बात है वीक वन से ही स्टार्ट करना है आपको, ठीक है। तो वीक वन Weekly Target तो दोनों में सेम ही है, फ्री वाला भी वही है, पेड वाला भी वही है। पेड ग्रुप मिलता है। देन एक रिवीजन बैच इन फ्यूचर हम लोग स्टार्ट करेंगे, वो इसमें इंक्लूड है। 40 मॉक टेस्ट मिलेगा आपको सीजीएल 2025 के लिए, वो इसमें भी मिलेगा। 40 मॉक भी है इसमें, ध्यान रखना। वही 299 में 40 मॉक मिलेंगे या 399 में। 100 सेक्शनल मॉक मिलते हैं, दोनों में है। इसमें 3.0 में ना आपको थ्री लेवल का ना एक अलग से मॉक मिलता है हर सब्जेक्ट का, हर चैप्टर का। जैसे अगर आप परसेंटेज करोगे तो परसेंटेज के आपको ना लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री के तीन सेक्शनल मॉक मिलेंगे आपको, जिसमें ना हम लोग सिर्फ परसेंटेज के तीनों लेवल का, एक बेसिक होगा, फिर एक इंटरमीडिएट लेवल होगा और एक एडवांस लेवल होगा। और ये सब हम अपनी क्लास नोट से उठाते हैं। तो इतना कुछ आपको 3.0 में मिल रहा है। MATHS में इससे बाहर कुछ नहीं आ सकता, इससे अच्छा हो नहीं सकता। हमारा जो क्लासेस है ध्यान रखना ये मेंस तक है। अगर आप ये बाय करते हो तो आपको मेंस के लिए कोई अलग से बैच कर परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर इन फ्यूचर हमारा कोई जैसे 2025 या 26 के लिए मेंस का बैच आता भी है ना, तो आप लोग आइदर आप उसको फ्री में इनरोल हो जाओगे या फिर वही ग्यारह रुपए इक्यावन रुपए देकर हो जाओगे। जस्ट बिकॉज की ऐड करवाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो वही समझो कि फ्री ही समझो। तो मेंस का एक तो मेरा आएगा नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि इस बार हमने फ्री में डाला है यूट्यूब पर, ठीक है, फ्री में हमारा बैच चल रहा है मेंस का। तो मेंस तक के क्वेश्चंस इसमें कवर है। आप जब करोगे ना कोई भी एक चैप्टर तो आपको अंदाजा हो जाएगा मेंस तक का ऑलरेडी इसमें कवर है। ओके, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एक और चीज, ये जो बैच है इसमें अगर आप अभी कूपन कोड लगाते हो, क्या है कूपन कोड? वीक, ध्यान रखना वीक। अगर वीक लगाते हो, ध्यान रखना ये आपको अभी दो दिन ही है, ठीक है, मतलब संडे कह लो, संडे तक ही अगर डब्ल्यू ई ई के लगाते हो तो आपको 300 का ऑफ मिल जाएगा। बट ध्यान रखना ये केवल और केवल इसी पे लगेगा, इस पे नहीं लगेगा।
ठीक है, ये इसी पे लगेगा। ओके, तो मिलते हैं अगली क्लास में, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाता है बैच से रिलेटेड तो पूछ लेना, बट ध्यान रखना ओनली बैच से रिलेटेड, ये कोर्स रिलेटेड क्वेरी के लिए है। अगर यूट्यूब पढ़ाई से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आइदर कमेंट में पूछो या हमारे इंस्टाग्राम पे। Thank you so much, मिलता हूं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।